कैसे वह सभी स्टुडेंट्स आप सबका स्वागत आपके अपने चैनल टीचर सड्डा पे और जैसे के अभी टीजीटी पीजीटी की वेकेंसी आई हैं और लास्ट तीन-चार महिने में देखा जाए तो यही वेकेंसी बहुत ज्यादा आ भी रही है तो एक बार मैं आपको क सब्जेक्ट के साथ आपके पास हिंदी तो आपने बीएड में हिंदी लेंगवेज के तो रुपे ली हो जैसे आपके पास सपोज करिये था भई सस्ट का कोई सब्जेक्ट था तो आपने बी एड जो कियो सस्ट के सब्जेक्ट में कियो उसे बोल देते हैं ट्रेंड ग्रेजवेट टीचर अब आतें पीजीटी पीजीटी का अर्थ होता है पोश्ट ठीक पोश्ट ग्रेजवेशन के साथ-साथ बीएड पे मैं प्लस लिक्के जैसे अखबार में नियम अवयम सर्ते लागू जैसे अगर बात करें UP में एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, कंपलसरी नहीं है, एक्स्ट्रा मार्क्स मिलेंगे, RPSC में चाहिए, KVS में नहीं चाहिए, बात करें, KVS का वैसे अभी रूल्स बदलने वाले, तो KVS को भी रहने देते हैं, KVS वाला पार्ट मैं छोड़ देता हूँ, DSSS भी देख लेते हैं, DSSS में क्या है, या तो आपके पास BAD हो, या फिर आप 60% के साथ आपने पास किया हो किसे, बारवी को, ग्रेजवेशन को और पोस्ट ग्रेजवेशन को, 12th, ग्रेजवेशन और PG आपने अपनी जो है, वो क यह हो, 60% जादा नंबरों से, तो DSSS में जिसे यह है, ठीक, तो BAD का बड़ा असा पेचीदा मामला है, PGT वालों के लिए, यह पोइंट आप ध्यान रखिएगा, TGT में ग्रेजवेशन प्लस BAD होना ही चाहिए, पोस्ट ग्रेजवेशन में आपका वो सब्जेक्ट होना चाहिए, अच्छा TGT टीचर का काम क्या होता है, TGT टीचर का काम होता है, 9th, 10th को पढ़ाना, PGT का काम होता है, 11th, 12th को पढ़ाना, अब यह जो यहां पे TGT है, इसे कुछ लोग छटी से दसवी कंसीडर गरते हैं, इसे कुछ जगह उपर छटी से दसवी कंसीडर गरते हैं, वैसे तो TGT का मतलब होता है 9th to 10, मतलब आप ऐसे लेवल डिफाइन कर सकते हैं कि पहली से पाँचवी प्राइमरी हो गया, पाँचवी के बाद छटी से आठ जूनियर बोल देते हैं, जिसे राजिस्थान में लेवल टू के नाम से वेकंसीज आ जाती हैं, ऐसे ही अगर बात करें हम अन्य जगह उपर, वहां पर ये लेवल अलगी बना लिया है, अलग निकाल लिया है, लेकिन जैसे दिल्ली है, दिल्ली में TGT की बरती आएगी, व वेकंसी छटी से दसवी के टीचर के लियोगी, वहां तो बड़ा पेचीदा सा मामला है, PGT वाले को नुवी दसवी भी पढ़वा लेते हैं, और TGT वाले को भी 9-10 पढ़वा लेते हैं, मतलब वो डिपेंड गरता है, स्कूल प्रिंसिपल पर, जो वहां पर होता है, उस कैसे उस चीज को मैनेज करना चाहता है, अब यहां पर आप एक पुइंट और ध्यान रखिएगा, जहां 6-10 मानते हैं, जैसे दिल्ली में TGT कर्थ 6-10 है, तो वहां पर आपको पेपर 2 पास होना जरूरी है, टेट का, कोई आपने टीचर से लिजिबिल्टी टेस्ट पास क अगर हर्याना को अगर चोड़ दे, हर्याना में ये लोग मांगते हैं लेवल 3 पास हो आप, लेवल 3 टेट आपने पास किया हो, हर्याना टेट का, point clear, H टेट लेवल 3 अगर आप हर्याना में बरने जाते हैं, लेकिन बेफिकर रही हैं, वेकन्सी रहीं है यह vacancy 30 से 10 के लिए कुछ जगों पर मानी जाती है लेकिन कुछ जगों पर pure 9 to 10 होती है अब इसका नाम TGT का कई जगों पर LT भी होता है LT का मतलब होता है License Teacher ठीक जो की UP में vacancy आती है GIC में मतलब Government Inter Colleges में जहां पर इने LT कहा जाता है License Teacher कहा जाता है लेकिन PGT की मैं बात करूँ तो PGT को कही जगे पर Lecturer भी कहा जाता है क्या कहा जाता है Lecturer भी कहा जाता है इसके अलावा कोई भी आपका doubt हो तो आप वीडियो के नीचे comment कर सकते हैं ये इनसे related basic information है थोड़ा subject का मैं आपको बता दूँ जो भी subject का भरना चाहते हो उस subject का उस state का आपको notification पढ़ना पढ़ेगा तो ही confusion clear होगा basic funda तो ये है जो subject आपने graduation में दो या उससे अधिक साल के लिए पढ़ा हो वो आपका core subject बन सकता है कह रहा हूँ मैं बन जाएगा वो नहीं कह रहा हूँ बन सकता है post graduation तो आप एक ही subject में जैसे करते हैं जैसे MA English, MA History ऐसे आप करते हैं तो वो जो इस subject में आपने post graduation किया है वो eligible हो जाएगा PGT teacher बनने के लिए उससे पहले आपने post graduation से पहले क्या किया है combination माइने नहीं रखता है वो matter नहीं करता है clear अब TGT PGT की vacancies आ गई है उसके लिए आप पढ़ने के लिए क्या गर सकते है सबसे पहले आप phone fill कर सकते हैं उसके अलावा इस यह जो आप video भी देख रहे हैं इस video के description में इस video के description में आपको अब भी चलो मैं वैसी बता देता है आप video के description में जाओगे भी open नहीं गर पारों में video उसके description में जब आप जाओगे तो आपको प्लेइलिस्ट मिल जाएगी नीचे एक हमने प्लेइलिस्ट बनाई है अलग से जिसमें सारे जितने भी आपके TGT PGT से related rules यानी नियम है उन सब को लेकर हम वीडियोस बना रहे हैं जिससे हर बच्चे का doubt clear हो सके चोटी चोटी बात है जिनसे confusion होता है वो दूर हो सके स्लेबस की PDF भी मतलब स्लेबस की जो वीडियोस हैं वो भी उसी में है सब सब्जेक्स का स्लेबस आपके साथ सेयर किया जाएगा अलग-अलग सब्जेक्स में क्या combination होना चाहिए उसकी वीडियोस है तो आप नीचे description में जाएगा इस वीडियो के आपको playlist मिल जाएगी जिसकी जानकारी अलग से सेयर करूँगा कि क्या है teaching महापैक क्या है वो मैं अलग से सेयर करूँगा लेकिन महापैक के लिए आज आप तयार रहें दो साल के लिए मिल रहा है मतलब double validity के साथ आया है 32 रुपे में ठीक code यूज़ करना है आपको Y174 ये code यूज़ करेंगे त बाग की बाए बाए टटा टेक क्या ध्यान रखिएगा अपना कोई भी डाउट आपको आता टीज़ेटी पीज़ेटी में मेरी clarification देने के बाद अब नीचे कमेंट करके बता सकते हैं